चौंसठ चौंसठ जघन्य अपराधों के केस जिस पे चल रहे हो, जिसमें हत्या है, लूट है, जमीन को कब्जा कर लेना है, और तुम उसको कि नहीं उसके घर से पंद्रह लोग स्वतंत्रता सेनानी थे, तो मंदिर अगर बनवाया भी, जो कि प्रपंच है, मंदिर बनवाने से मऊ के दंगे तुम्हारे छुप जाएंगे। ठीक है, गांधी जी के साथ चला करते थे, तुम्हारे दादा उनके साथ थे, तुम ये जो जीप पे के सैंतालीस लेके घूम रहे हो, वो स्वतंत्रता की लड़ाई लड़ी जा रही थी। किस तरह से मसीहाई की कथाएं जो है वो रची जाती। ब्रिगेडियर उस्मान, महावीर चक्र, और ये जो है नाना थे उस, फिर उसमें डिटेल्स जोड़ी जाती है। अरे खाली नाना नहीं थे, पाकिस्तान आर्मी ने जिन्ना ने कहा अरे चीफ बना देंगे आपको ब्रिगेडियर साहब, आर्मी में डॉक्यूमेंटेड है। तुम जिसे उस्मान मान रहे हो वो वो उस्मान नहीं है, इसका कोई नाना कोई आर्मी में नहीं था, ये फर्जी है। शाहरुख खान टाइप का आदमी आएगा, वो रईस टाइप की एक फिल्म भी बना देगा। वो तो यार सरकार की नीतियों का वो जो शिकार बन गए, इसके कारण वो तो गलत रास्ते थोड़ा सा चल गए, लेकिन देखिए गलत रास्ते पर चले, लेकिन लोगों की सहायता करना नहीं। कोई पूछेगा कि दंगों में कौन सी सहायता, तो बोले मोक्ष दिलवा रहे थे। औरंगजेब को यही कहा है टोपी सिल के गुजारा करता था। अबे वो टोपी सिले कच्छा सिले, हमको क्या उससे। मंदिर तुड़वाया था ना उसने, उसके टोपी सिलने से क्या मंदिर पे वो जो टोपा डाल दिया है वो मिट जाएगा उसका पाप। उसी तरह पंद्रह लोग स्वतंत्रता सेनानी थे, ये वो जो है वो Mukhtar Ansari, मतलब तो वो भी स्वतंत्रता सेनानी हो गया। गुंडों के घर में अगर पूर्वज कोई बढ़िया हो तो वो बताने की कोई आवश्यकता नहीं है मीडिया को, उसको छुपाओ यार, वो बेचारा वो कब्र में होगा, वो क्या सोच रहा होगा। अगर संबंध है, संबंध तो है ही नहीं। वो अपराधी नहीं होता, अच्छा नहीं होता, बुरा नहीं होता, आतंकवादी नहीं होता, कुछ नहीं होता। मुसलमान केवल मुसलमान होता है, वो केवल मुसलमान होने के कारण ही पूरा का पूरा उम्मा उसके बचाव में लग जाता है। भगवा चोला और यार उद्योग में भी ये तो वन ट्रिलियन डॉलर की बातें कर रहा है। तो बढ़ते भारत के लिए समृद्ध उत्तर प्रदेश मेन इंजन की तरह है, उससे इनको चुभन होती है। और उनको पता, चुभन इसलिए होती है कि उन्हें भी पता है कि this guy is going to get there, ये अचीव करेगा वो। आगे बढ़ने से पहले आप सबसे अनुरोध है कि आप वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल दबा लें। और यदि आप हमारी सहायता करना चाहते हैं तो क्यूआर कोड के माध्यम से जो आपके स्क्रीन पे है इसके माध्यम से कर सकते हैं, या फिर जो नंबर है गूगल पे, PhonePe, PayTm आदि और UPI के माध्यम से आप हमें सहयोग दे सकते हैं। आइए आरंभ करते हैं। Mukhtar Ansari के बारे में यदि कुछ मीडिया रिपोर्ट्स और ट्विटर के कुंजी पटल अंगूठा वीरों को पढ़ा जाए तो संभवतः उसे नोबेल पीस प्राइज या भारत रत्न दे दिया जाना चाहिए था। जिस हिसाब से इन लोगों के ट्वीटों और रिपोर्टों में अंसारी के लिए ममत्व का दूध उतर आया, संभव है कई घर में आज ईद की सेवइयों के लिए बाहर से लाना ही नहीं पड़ा होगा।
एक से बढ़कर एक प्रपंच गढ़े गए कि उसके नाना ने कश्मीर दिलवाया, उसके नाम पे दिल्ली में सड़क है, ब्रिगेडियर उस्मान को पाकिस्तान ने आर्मी चीफ बनने का ऑफर दिया था, उस्मान भारत में ही रहना चाहते थे, चाचा उपराष्ट्रपति थे, स्वयं मुख्तार दलितों का मसीहा था, हिंदुओं के लिए मंदिर बनवाया करता था, मुख्तार के परिवार से 16 स्वतंत्रता सेनानी शहीद हुए हैं, बेटे भतीजे भाई आदि सांसद और विधायक हैं, शेर पूर्वांचल था, गरीब हिंदू बेटियों का विवाह करवाता था। अब इसमें दो बातें, पहली यह कि इसमें से एक भी बात सत्य नहीं है। सबसे पहले यह चिट्ठी पढ़िए जो हमने किसी को भेजकर अन्वेषण करवाया, सरकारी डॉक्यूमेंट्स में भी छाना, पर कहीं भी Mukhtar Ansari का ब्रिगेडियर उस्मान से कोई संबंध नहीं निकला। ये पढ़िए, आपके स्क्रीन पे है, मैं पीछे से पढ़ता हूँ। मैं इस गांव में गया था, लगभग सात आठ एकड़ में एक खंडहर हवेली है, उसमें गांव के लोग भी नहीं जाते हैं। गांव के अनेकों लोगों से बात किया पर कुछ ठोस बात पता नहीं चली, किंतु एक बात सभी ने कहा कि इस अंसारी परिवार का जो मोहम्मदाबाद का है, उस्मान के परिवार से कोई रिश्ता नहीं है, ना ही इस गांव के किसी अन्य का है। मुख्तार मऊ से पांच बार विधायक रहे, दो बार लोकसभा लड़े, कभी इस गांव में नहीं आए। उनके दो पड़ोसी मिले, एक इरशाद अहमद अस्सी वर्ष का और एक सुहेल अहमद। इन लोगों ने बताया कि ब्रिगेडियर साहब की शादी नहीं हुई थी, तो बच्चे होने की तो संभावना आप समझ ही सकते हैं कि नहीं होगी। इनके दो भाइयों में से एक पाकिस्तान और दूसरे बांग्लादेश चले गए। तीन बहनें थी, उसमें से दो का पता नहीं है, किंतु एक बहन के बच्चे दिल्ली में कहीं रहते हैं, जो ब्रिगेडियर साहब के दिल्ली वाले घर के वारिस बने। किंतु वर्ष 1950 के बाद इस परिवार का कोई भी वारिस नहीं आया। सांसद अफजाल झूठ बोलते हैं कि डॉक्टर मुख्तार अहमद अंसारी उनके बाबा थे, यानी दादा थे। डॉक्टर मुख्तार का भी कोई संबंध नहीं है इस परिवार से, जो प्रोफेसर बताया जाता है जामिया के संस्थापक और ये सब, कोई संबंध नहीं है। कैसे? अफजाल अंसारी के पिता स्वर्गीय सुभान अल्लाह अंसारी के कब्र पर मोहम्मदाबाद कब्रिस्तान में, जहां मुख्तार भी दफन हुआ है, वहां जो पत्थर लगा हुआ है उस पर उसका वंशवृक्ष खुदा हुआ है, जो आपकी स्क्रीन पे आगे अभी मैं डाल रहा हूं और साइड में भी लगा दूंगा, ताकि आप लोग स्क्रीनशॉट ले लें और देखें और समझें कि किस तरह से मसीहाई की कथाएं जो है वो रची जाती हैं। अब एक तो बात यह कि यह पूरी तरह से प्रपंच है, इसका किसी महान हस्ती से कोई संबंध था, यह केवल इसलिए गढ़ा जाता है ताकि उसके पूर्वजों के गुण के कारण इसके पाप छिपाए जा सके। लेकिन यार पूर्वज होने भी तो चाहिए, पूर्वज बढ़िया होगा तब तो, अगर बढ़िया पूर्वज होते तो तुम भी बढ़िया निकलते। चलो मान लेते हैं कि सारी बातें जो ऊपर बताई गई हैं वो सारी बातें सत्य हैं, तो भी अब प्रश्न यह है कि क्या किसी का विवाह कराने के कारण उसको जो पंद्रह हजार रुपया उसने दिया, सैकड़ों घरों के भूमि अतिक्रमण पर वो भारी पड़ जाता है। विवाह करवा दिया ना, हिंदू लड़की का विवाह करवा दिया, एक गरीब उनके गेट पे खड़ा था, कोई भगा रहा था, मतलब कहानी आप देखेंगे और उसका विस्तार देखेंगे, डिटेल्स जो उसमें जोड़े जाते हैं। मंदिर बनाने के लिए पैसा दे दिया, बोला जाएगा कि नहीं एक दिन मुख्तार साहब जा रहे थे, देखा अरे ये क्या है, ओह यहाँ मंदिर है, अरे तो, तो तुमने उसको प्लास्टर क्यों नहीं करवाया? मालिक वो गिट्टी बालू नहीं था इसलिए, गिट्टी बालू नहीं है, इसको पैसे दो, गिट्टी बालू मंदिर बनेगा। Mukhtar Ansari मतलब गरीबों के मसीहा, दलितों के मसीहा, हिंदुओं के मसीहा, और वो जो है मंदिर, मंदिर अगर बनवाया भी, जो कि प्रपंच है, मंदिर बनवाने से मऊ के दंगे तुम्हारे छुप जाएंगे, छुप जाएंगे क्या? स्वतंत्रता सेनानी थे तो तुम किससे स्वतंत्रता की लड़ाई लड़ रहे थे? पंद्रह सोलह, मतलब एक कोई पंद्रह क्लेम कर रहा है, एक सोलह क्लेम कर रहा है। और देखिए नंबर भी इसी तरह का लिया, ये नहीं कि दस पंद्रह, ना ना भाई, एकदम सोलह टाइप का नंबर देगा कि आप मानने पे विवश हो जाए कि बताओ यार कुनबा है पूरा स्वतंत्रता सेनानियों का। तो भाई उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले हम लोग के भी तो परदादा ये सब तो रहे ही होंगे, तो हर परिवार में जोड़ लोगे उस हिसाब से, तो उस वक्त थे तो स्वतंत्रता सेनानी हो गए। यही है ना स्वतंत्रता सेनानी, मतलब उस वक्त जो पैदा हो गए थे, उस वक्त जो थे वहां पे, वो स्वतंत्रता सेनानी हो गए। तो ये बताओ, कहीं कहीं तो एक ने लिख दिया है कि वो गांधी जी के साथ चला करते थे, उसके दादा या इस टाइप से। ठीक है, गांधी जी के साथ चला करते थे। गांधी जी के पास तो हिंसा के नाम पे एक डंडा था, वो भी सहारा लेके चलने के लिए था, वो डंडे से मारते तो थे नहीं किसी को, मतलब अभी तक तो ऐसी कोई रिपोर्ट नहीं है। तुम्हारे दादा उनके साथ थे, तुम ये जो जीप पे ए के सैंतालीस लेके घूम रहे हो, वो स्वतंत्रता की लड़ाई लड़ी जा रही थी। मतलब जिसका रिकॉर्डेड इंस्टेंस है, जिसकी दुर्दांतता ऐसी है कि वो भारत के सबसे घटिया अपराधियों में से एक है, चौंसठ चौंसठ जघन्य अपराधों के केस जिस पे चल रहे हो, जिसमें हत्या है, लूट है, जमीन को कब्जा कर लेना है, मतलब ये छीनम चोरी मोलेस्टेशन ये सब तो उसके जवानी के किस्से ये सब तो है ही नहीं उसमें, जो जघन्य अपराध है। और तुम उसको कि नहीं उसके घर से पंद्रह लोग स्वतंत्रता सेनानी थे, तो ये पूरा जो है ये मसीहाई की कथा इसी तरह लिखे। पहले एक लाइन का फैक्ट आएगा, ब्रिगेडियर उस्मान महावीर चक्र, और ये जो है नाना थे उसके, फिर उसमें डिटेल्स जोड़ी जाती है। अरे खाली नाना नहीं थे, पाकिस्तान आर्मी ने जिन्ना ने कहा अरे चीफ बना देंगे आपको ब्रिगेडियर साहब, ब्रिगेडियर को है वो चीफ बनाने के लिए, मतलब आप समझिए इस बात को, ब्रिगेडियर से ऊपर भी होते हैं रैंक्स, सीधे ब्रिगेडियर चीफ नहीं बन जाता है। और इसमें ब्रिगेडियर उस्मान जिनको महावीर चक्र मिला है, उनकी वीरता वो तो भाई आर्मी में डॉक्यूमेंटेड है, तुम जिसे उस्मान मान रहे हो वो वो उस्मान नहीं है, क्योंकि वो उस्मान एग्जिस्ट ही नहीं करते हैं जो इसके नाना थे। इसका कोई नाना कोई आर्मी में नहीं था, ये फर्जी है। डिटेल जोड़ दे, अरे कश्मीर जिसको तुम अभी नाचते हो संगियों लेकर के, उस कश्मीर को आज़ादी जो है ब्रिगेडियर उस्मान ने दिलवाई है। और भी लोग रहे होंगे, ब्रिगेडियर उस्मान अच्छी बात है, लेकिन ये ब्रिगेडियर उस्मान जो है, मतलब ऐसे कहा जाता है ना कि ब्रिगेडियर उस्मान अपनी छाती पे वो बेबी होल्डर नहीं होता है, वो लगा के और Mukhtar Ansari को उसमें लिए हुए थे और तब जा गोली चला रहे थे। मीडिया की माने तो यही हो रहा था। आप सोचिए ना कि Mukhtar Ansari को क्यों क्रेडिट दिया जा रहा है कश्मीर की आज़ादी का, या पाकिस्तान आर्मी चीफ बनने से मना कर देने का, उसका क्रेडिट एक दुर्दांत अपराधी को क्यों दिया जा रहा है। उसी तरह दलितों के मसीहा थे, गाड़ी रुकवा कर बालू गिट्टी दिया, हिंदू भी इनको मसीहा मानते थे, बेटियों की शादी करवाई। मतलब एक एक चीज, एक लाइन पहले दिया जाएगा कि बेटियों की शादी करवाई, एक ट्विटर हैंडल वो पोस्ट करेगा, फिर कहीं से एक आ जाएगा, पूरा कहानी लिखेगा और लिखा जैसे कि वो साला वहीं पे खड़ा था, वो वहीं पे खड़ा था। अब क्यों खड़ा है पता नहीं, वो Mukhtar Ansari का कोई संबंध रहा होगा उसके परिवार से, आना जाना हुआ होगा, क्योंकि बेटे तो उसके बहुत पैदा हो गए, हमने देख लिया सोशल मीडिया पर भी और मेन स्ट्रीम मीडिया में, उसके संततियों की तो एकदम औलादों की कमी नहीं है, जिसके घर में एकदम ना हिंदू बनेगा ना मुसलमान बनेगा, मुख्तार की संतान है मुख्तार बनेगा, इस टाइप का जो गाना हो जो उसके घर में रोज चलता होगा। हिंदू बेटियों की शादी करवाई तो तुम क्या दंगे में किसको मार रहे थे? हिंदुओं को ही मार रहे थे ना भाई, उस पर तो कोई चर्चा नहीं होती है। तो यही मसीहाई का यह है कि पहले एक लाइन का फैक्ट आएगा, फिर कोई एक पैराग्राफ लिखेगा, फिर कोई एक विस्तार से कहानी लिखेगा, लघु कथा, और उसके बाद आप देखिएगा कि कुछ दिनों में ये लोग लघु कथा की जगह पूरा का पूरा उपन्यास लिखेंगे, मसीहा मुख्तार। कोई लिखने बैठ भी गया होगा, एक आध महीना में आ जाएगा, और कोई जो है शाहरुख खान टाइप का आदमी आएगा, वो रईस टाइप की एक फिल्म भी बना देगा और वो बताएगा कि कितने एकदम ह्यूमेन व्यक्ति थे, मानवता। वो तो यार सरकार की नीतियों का वो जो शिकार बन गए, इसके कारण वो तो गलत रास्ते थोड़ा सा चल गए, लेकिन देखिए गलत रास्ते पर चले, लेकिन लोगों की सहायता करना नहीं भूले। लोगों की सहायता, अब कोई पूछेगा कि दंगों में कौन सी सहायता, तो बोले मोक्ष दिलवा रहे थे, मुक्ति दिलवा रहा है ना भाई। और ऐसे बकलोल आदमी आपको यह विश्वास भी दिलवा देंगे कि भाई हाँ वो लोग की कुछ गलती रही होगी तभी तो, हैं आजकल हम ही लोगों में से ऐसे हैंडल हैं जो बदायूं में जो दो बच्चे हलाल किए गए, रेत दिया गया जिनका गला, उसके बारे में कह रहे हैं कि नहीं नहीं वो ठीक किया। इस तरह के लोग हैं हमारी इसी धरती पे है। अब प्रश्न ये है कि ये वामपंथी मीडिया ऐसा करती क्यों है? मतलब, और वामपंथी मीडिया जब मैं बोल रहा हूँ तो ये सोशल मीडिया के भी जो ये अंगूठा वीर हैं वो, उनको भी मैं शामिल कर रहा हूँ इसमें। क्यों करती हैं कि अरे वो हेडमास्टर का बेटा था, ये क्या है, तो इसको यार एक कर्नल ने बचपन में उसके का, कान जो है उमेट दिया, उठक बैठक करवाया। साला हमारा पूरा बचपन जो है, आधा बचपन वही कान उमेटवाने और उठक बैठक में बीता है। मैथ में सौ की जगह निन्यानवे नंबर आता था तो हमारे रामशंकर सर थे, वो कूट देते थे हम लोग को कि सौ नंबर क्यों नहीं आया है। अब क्या करें कि हम मतलब ए, ए, गोली बंदूक लेकर चढ़ जाएं उनके घर पे? क्या लॉजिक है? वो उसने जो है कर्नल ने ये कर दिया था, हेडमा, हेडमास्टर का बेटा था तो भाई किसी का तो बेटा रहेगा। ऐसा तो है ना कि गुंडे का बेटा ही गुंडा बनता है। ये नहीं है ना कि राजा का बेटा राजा बनेगा, उसी तरह गुंडे का बेटा गुंडा ही बनेगा, वो जो है कुछ और नहीं कर सकता, या बढ़िया आदमी का बेटा गुंडा नहीं होता। पूरा इतिहास पड़ा हुआ है। धृतराष्ट्र के पिता कौन थे, धृतराष्ट्र स्वयं कौन था, दुर्योधन क्या निकला। तुम इस तरह के ग्रंथों से भी ले लो और उसके बाद चलते आओ तुम। ये सब करते हुए पूरा मुगल का देख लो, वो सब तो राजा ही थे ना, और कैसे आतंकवादी ही थे वस्तुतः, रेप करते ही थे, हरम में महिलाओं को रखते ही थे, काफिरों की हत्या करवाते ही थे, सब सारा काम आतंकवादियों वाला उनका हुआ करता था। तो क्या हम उनके गुण गाने लगे? ओ नहीं सॉरी, याद आया, गुण तो गाते ही हो। औरंगजेब को यही कहा है टोपी सिल के गुजारा करता था। अबे वो टोपी सिले कच्छा सिले, हमको क्या उससे? मंदिर तुड़वाया था ना उसने, उसके टोपी सिलने से क्या मंदिर पे वो जो टोपा डाल दिया है वो मिट जाएगा उसका पाप? नहीं मिटेगा ना। तो उसी तरह पंद्रह लोग स्वतंत्रता सेनानी थे, ये वो जो है वो Mukhtar Ansari, मतलब तो वो भी स्वतंत्रता सेनानी हो गया। प्रश्न है कि ये लोग ऐसा करते क्यों हैं? मीडिया मेन स्ट्रीम ऐसा क्यों करती है जो चला रही? मेन स्ट्रीम के चार पांच कारण होते हैं। एक तो होता है पैसा, कहीं से पैसा खा लिया इसलिए वो गुण गाएगा। एक होता है राजनीतिक प्रभाव, क्योंकि ये जितने गुंडे रहे हैं उनका एक पॉलिटिकल प्रभाव रहा है, और अभी भी बेटे भतीजे भाई ये सब सांसद और ये सब हैं ही विधायक। गुंडों से डर भी लगता है कि राह चलते उनके रिपोर्टर को उठा लेंगे, मारपीट देंगे, किडनैप करके रख लेंगे। फिर एक होता है डेडिकेटेड व्यूअरशिप, कि यार ऐसा करेंगे ना तो कोई ना छोड़ो, हमारे मुसलमान भाई तो देखेंगे। और एक होता है वैचारिक समानता, कि हम भी उसी राह में कि नहीं नहीं यार मोदी फांसीवाद ला दिया, योगी फांसीवादी है, ये तब तो गुंडा ही कर रहा है ये सत्ता में बैठ करके, इस इस कारण से तो वो वैचारिक समानता है, इसके कारण वो जो है उनकी छाती में भी जो है वो दुग्ध जो है वो उतर आता है। फिर एक आता है कारण कुछ अलग करने की बौड़म जिद, वो एडिटर बोलेगा नहीं यार, क्या ये भूमाफिया था और लूट क्या, वो तो सब जानते हैं, जबकि एक पूरी जनरेशन नहीं जानती है। जो 2000 के बाद पैदा हुए उनको नहीं पता है कि वो किस तरह का आदमी था, और 2000 के बाद अब 24 साल बीत गए हैं, तो एक छोटा सा समय नहीं है। चाहे बिहार हो या यूपी हो, इन सब के गुंडा राज जो मूलतः एटीज़, नाइन्टीज़, 2000 के पूर्वार्ध तक ये हुआ करता, मतलब पीक पे हुआ करता था। उसके बाद तो सोशल मीडिया आता है, सत्ता जो परिवर्तित होती है तो धीरे धीरे वो डिक्लाइन पे जाते हैं। लेकिन था शहाबुद्दीन का, Ateek Ahmad का, Mukhtar Ansari का, इन सब का भयावह प्रभाव था। तो अब क्या है कि कुछ यार एडिटर साहब बैठे हुए हैं मीटिंग, बोले नहीं यार मुख्तार मर गया, कुछ यार अलग एंगल लेकर के आओ। सर ये चल रहा है कहीं पे, ये ब्रिगेडियर उस्मान का वो नाती था, हाँ हाँ चलाओ चलाओ चलाओ। मतलब एक बार भी कहीं से AGDPI से किसी से पूछ तो लो कि ऐसा एक्चुअल में है भी कि नहीं। और दूसरी बात, यदि ऐसा होता भी है ना, तो एक जिम्मेदार मीडिया, जो एक रिस्पॉन्सिबल जर्नलिज्म ये है कि आप उस फैक्ट को कभी भी फ्रंट में करके नहीं दिखाएंगे, क्योंकि Mukhtar Ansari का कद उससे नहीं बढ़ता है अगर ब्रिगेडियर उस्मान से वो जुड़ा हुआ भी है। वस्तुतः तुम ब्रिगेडियर उस्मान के रक्त को जो उसने इस भारत माता के लिए बहाया था, उसको तुम डी डिमीन कर रहे हो, उसको ट्रिवलाइज कर रहे हो। देखो इनके खानदान में तो ऐसे ऐसे लोग हैं। Mukhtar Ansari ब्रिगेडियर Mukhtar Ansari नहीं बन जाएगा उससे। तो इस कारण से मैं कहता हूं कि गुंडों के घर में अगर पूर्वज कोई बढ़िया हो तो वो बताने की कोई आवश्यकता नहीं है मीडिया को, उसको छुपाओ यार, वो बेचारा वो कब्र में होगा, वो क्या सोच रहा होगा। अगर संबंध है, संबंध तो है ही नहीं, तो भी तो ये को, कोई चेक नहीं करता, कुछ नहीं, कुछ अलग एंगल लाओ तो फिर बोलेगा सर और कुछ नहीं मिल रहा है। अरे उसको बहुत लोग मसीहा बोल रहे हैं, सर एक मसीहा पे मैंने लघु प्रेम कथा लिखी है, वो चला दूं क्या? हाँ बताओ क्या। सर एक दिन मुख्तार साहब जो है सर लॉन में चाय पी रहे थे और गेट पे कुछ उनको आवाज़ आई, कुछ हो रहा है हल्ला गुल्ला। तो उन्होंने पूछा अरे देखो जाके गेट पे क्या चल रहा है। तो उनको गार्ड ने कहा कि सर कोई हिंदू है, वो बिना काम का आपसे मिलना चाह रहा है। तो ले अरे हिंदू है, हिंदू भाई हैं हमारे, भेजो। आया तो एक गरीब आदमी ऐसे करके वो उनके मुख्तार साहब के पाँव में बैठ गया और बोला कि मालिक बिटिया का विवाह होना है, पैसे नहीं। अरे तो आप पहले बैठिए, हमारे साथ बैठिए, सोफा पर बैठिए, आप क्या बात कर रहे हैं, आपकी बेटी का विवाह नहीं, हम हैं, हम यहाँ के विधायक हैं, लाओ, अरे तिजोरी खोलो और लाओ रुपया दो इनको, और फलाने सोनार के पास आप जाइएगा, वहाँ से बिटिया के लिए गहने ले लेना।
और इस तरह से ये चला कि जानते हो लोगों वो महान व्यक्ति कौन था, वो थे हमारे Mukhtar Ansari. इस टाइप के ये मैं बता रहा हूं आपको, ये सारी कथाएं, ये जो प्रेम कथाएं, ये औरंगजेबीकरण जो हो रहा है ना इसका, कि वो टोपी सिलता था और मंदिरों का जीर्णोद्धार करवाता था, ये पूरा का पूरा एक ही पैटर्न है। और ये लोग स्टूडियो में बैठ कर के ये सब लिखते हैं और ये पूरा स्टूडियो से ही लिखा जाता है और इसके इतर यहाँ पे कुछ भी नहीं होता है। और अंततः जब ऐसा होता है तो कुछ अलग के चक्कर में उसके अपराधों पे ही कोई चर्चा नहीं होती है। आप समझिए इस बात को, क्योंकि हर जगह तो यही है ना, आज तक वाला बोला अरे जी वालों ने चला दिया तो तुम्हारे पास ये कहानी क्यों नहीं है। अब उसको क्या पता कि भाई उसने बैठ करके स्टूडियो में वो कहानी लिखी तो कहाँ से पता होगा किसी को, एक्चुअल में वो हुआ ही नहीं है। तो वो भी उस कहानी को चलाने लगते हैं। अब उस कहानी को कहने के लिए मीडिया किसी को अरेंज भी कर लेता है। वो रैंडम जगह पर चला जाएगा, पेड़ पौधा है, बोलेगा दोस्तों हम लोग गाजीपुर में हैं, यहाँ पे उनके गांव के लोग हैं और ये हाँ हमारी ही वो चचेरी बहन थी जिसकी शादी जो मुख्तार साहब ने करवाई थी, इस तरह के ले आए जाएंगे लोग। ये पूरा का पूरा पीपली लाइव आपने देखा है ना फिल्म, नहीं देखा है देखिएगा, उसी तरह से ये काम करता है। कोच किए जाते हैं लोग, जो पत्रकार को एंगल चाहिए होता है वो एंगल बता दिया, भाई तुम्हें ये बोलना है, बोल दोगे दो सौ रुपया दूंगी, ठीक है, वो बोल देगा। फिर क्या होता है, यही ये स्लो पॉइजन है एक तरह से, जो धीरे धीरे आपको विश्वास दिला दिया जाएगा कि ये सरकार ही नहीं पूरा विश्व मुसलमानों के विरोध में है। ओसामा बताइए इतना अच्छा पिता और पति था, उसको मार दिया यार, मतलब पिता और पति बताता है साले ट्विन टावर में जहाज भिड़ा दिया था उसने, वो कोई नहीं बताएगा। ये बता देंगे बताओ यार गरीबों की शादी करवाता था, जैसे मतलब वो बाबा बागेश्वर धाम हो रहे हैं, इस टाइप का माहौल बनाया जाता है। तो जब एक बार ऐसा नहीं हो ना, जब बुरहान वानी पे हो, अफजल गुरु पे हो, क्या कहते हैं जिलानी पे हो, कसाब पे हो, ओसामा बिन लादेन पे हो, ये सब पे जब इसी तरह की लघु कथाएं, प्रेम कथाएं जो चलती है ना, तो धीरे धीरे ये ये गोएबल्स वाली नीति जो है ये ये लोग अपनाते हैं। आपको लगने लगे यार एक बार झूठ चलाएगा, दो बार, हर बार थोड़े यार बताओ मुसलमानों यार इतना बढ़िया नमाज पढ़ते हैं वो लोग यार, टोपी पहन के कुर्ता भी साफ रहता है, दरी बिछा के पढ़ते हैं, और उनको इतना सताया जा रहा है। तो ये मीडिया जो है ना, ये स्लो पॉइजन जो है आपके भीतर, ये धीमा विष जो है वो आपके भीतर डाला जाता है, ताकि आप एक समय के बाद आप यह मानने लगे कि ये सरकार वस्तुतः दुनिया में कोई भी सरकार, मुसलमानों की भी सरकार जो होती है मुसलमानों के विरोध में ही होती है। ये विक्टिम कार्ड खेलने का तो ऐसा है इनका मतलब, जितने भी ये दुर्दांत अपराधी होते हैं सब के सब, नहीं भाई ये कोई अपरा-, अपराध यार रखो आप अलग, क्या बात करते हो आप ऐसा। लेकिन आपने कभी भी किसी भी हिंदू अपराधी के लिए नहीं देखा होगा, कभी नहीं होता है। विकास दुबे बहुत बड़ा गैंगस्टर था, वो जब मरा, गाड़ी जो पलट गई थी, उसके पिता ने उसे त्याग दिया था। ऐसे ही इसी तरह कोई और था, मुझे उसका ध्यान नहीं आ रहा, उसकी माँ ने बोला कि अगर उसने ऐसा किया तो वो मेरा बेटा नहीं है, वो यहाँ आ नहीं सकता, इस तरह से। और यहाँ सादिक के लिए तीस हजार लोग जनाजे में जमा हो जाते हैं। सादिक कौन? बदायूं के जो दो बच्चों का गला रहता है। और जुबैर उसको आज जस्टिफाई कर रहा है। कल रात उसने ट्वीट करके वो पुलिस से पूछा है, और बड़ा भोला बन के पूछा है कि यार उस पे अपडेट क्या है। वो, वो जो है ना, वो प-, पता चला मुझे कहीं से कि वो सादिक की मोटरसाइकिल में बच्चों के बाप ने आग लगा दिया था। आप सोचिए कितना सटल प्रोपेगेंडा है ये। उसकी बाइक में आग लगा भी दिया मान लो, जो कि झूठ होगा, प्रपंच होगा। बदायूं पुलिस ने उसे जवाब दिया कि भाई ये जो है ना वैमनस्य फैलाना बंद करो, ये नौटंकी तुम। आप सोचिए कि मोटरसाइकिल में आग अगर लगा भी दी तो तुम उसके बच्चों का गला रेत दोगे। जस्टिफिकेशन ऐसे ही काम करता है। जुबैर जैसे लोग इसी तरह से काम करते हैं। अब क्या होगा कि पूरा का पूरा पूरा आ जाएगा। जो ही आप बदायूं बात करोगे ना, दो बच्चों की हत्या, बोलेंगे यार उसका बताओ बाइक दिया था, वो गुस्सा आ गया उसको, अब अब युवा था और वो गुस्सा आ गया तो उसने कर दिया, उसको करना ही नहीं चाहिए था। जब आप कुछ नहीं करेंगे, जब कोई कुछ नहीं करता है तब भी उसके लिए कुछ चीज़ें गढ़ दी जाती हैं। बुरहान वानी के साथ तो कुछ नहीं किया था ना किसी ने, तो उसके बचपन की कहानी लाई गई कि वो जब म, सात वर्ष का था तो एक कर्नल ने उसका कान उमेट दिया था। कितने पीछे जाते हैं। उसके बाद भी और एक होता है, इस जनरेशन में उसके साथ कुछ नहीं तो अपने बाप के का बदला लेने हो जाता है कि नहीं नहीं उसके साथ तो Mukhtar Ansari के साथ, वस्तुतः Mukhtar Ansari जो है और Ateek Ahmad है, इनका आप इतिहास उठाएंगे तो यही कह के जस्टिफाई किया जाता है यार वो बहुत गरीबी में वो लोग जीते थे, लेकिन उन्हें जो प्रशासन ने जो है ना ढकेल ढकेल के उनको जो अपराधी बना दिया। याद रखिए, मुसलमान केवल मुसलमान होता है, वो अपराधी नहीं होता, अच्छा नहीं होता, बुरा नहीं होता, आतंकवादी नहीं होता, कुछ नहीं होता। मुसलमान केवल मुसलमान होता है। वो केवल मुसलमान होने के कारण ही पूरा का पूरा उम्मा उसके बचाव में लग जाता है। जहां उन्हें चुप होना होता है वो चुप हो जाएंगे, जहां उन्हें जस्टिफाई करना होगा वहां वो जस्टिफाई करेंगे। वो आतंक को, अपराधियों को, हर लोगों को वो अपना बना लेते हैं।
और उसको एक प्रोटेक्शन देते हैं। संभवतः इसी कारण से ये लोग इतने स्वच्छंद रूप से चलते हैं, उस तरह लेके किसी घर में घुसते हैं और बच्चों का गला रेतते हैं। अब मैं यूपी में योगी के सात वर्षों का कुछ डेटा दूंगा कि फर्जीवाड़ा चलता है ना कि यार मुसलमानों के विरोध में ये पुलिस आ गई है। योगी सरकार की ओर से जारी की गई लिस्ट में 2017 से 23 तक एक सौ तिरासी अपराधी मुठभेड़ में मारे गए। इसमें केवल 57 मुस्लिम हैं, 126 हिंदू हैं। 2017 में 28 अपराधी एनकाउंटर में मारे गए, जिसमें 14 मुस्लिम हैं। 18 में 41 मारे गए, जिसमें 14 मुस्लिम हैं। 2019 में 34 मारे गए, 11 मुस्लिम हैं। 2020 में 26 मारे गए, जिसमें 5 मुस्लिम हैं। 2021 में फिर से 26 मारे गए, जिसमें 7 मुस्लिम हैं। 22 में 14 अपराधी एनकाउंटर में मारे गए, जिसमें केवल एक मुस्लिम था। और 2023 में 14 का वापस एनकाउंटर हुआ, इसमें असद गुलाम समेत 5 मुस्लिम हैं। मुस्लिम वर्ग की अगर जेल में बात करें तो 16.6% कैदी जो हैं वो जेल में बंद हैं, जो दोषी हैं, और 18.7 अंडर ट्रायल हैं, जबकि देश में इनकी आबादी 14.2 फीसदी है। वहीं हिंदुओं की बात करें तो करीब चौहत्तर फीसदी दोषी जो है जेलों में कैद है। इंडिया स्पेंड डॉट कॉम के प्रिजन वॉच के अनुसार 2022 में उत्तर प्रदेश की जेलों में कुछ इक्यानवे हज़ार नौ सौ तैंतीस कैदी थे, जिसमें पैंसठ हज़ार सात सौ चौरासी हिंदू थे और केवल छब्बीस हज़ार एक सौ उनचास जो है वो मुसलमान कैदी थे। तो ये आपके समक्ष डेटा है जो बोला जाता है ना कि मुसलमानों को टारगेट किया जाता है डिस्प्रोपोर्शनेटली। भाई ये पहली बात तो ये है कि डिस्प्रोपोर्शनेट क्राइम होंगे तो ऑब्वियस सी बात है कि उनके खिलाफ मामले चलेंगे। अब सात वर्षों में योगी सरकार की कार्रवाई अगर देखी जाए, इकहत्तर हजार चार सौ छिहत्तर अपराधियों के विरुद्ध गैंगस्टर अधिनियम और आठ सौ संतानवे अपराधियों के विरुद्ध एनएसए की कार्रवाई हुई है सात वर्षों में। वर्ष 2016 के मुकाबले 2023 में डकैती के मामलों में 87%, लूट में 76, हत्या में 43, बलवा में 65, फिरौती और अपहरण में 73% की कमी आई है। ये कोई 14-15% की कमी की मैं बात नहीं कर रहा हूं, 50% से ऊपर, 40% से ऊपर की कमी केवल सात वर्षों में बताता है कि प्रदेश में लॉ एंड ऑर्डर को लेकर के कितने उत्कृष्ट कार्य हो रहे हैं। प्रदेश स्तर पर चिन्हित अड़सठ माफिया और उनके गिरोह के सदस्य कुल एक हज़ार एक सौ संतानवे, मतलब बारह सौ में तीन कम, उनके विरुद्ध 711 अभियोग जो है पंजीकृत हुए, रजिस्टर हुए। एंटी भूमाफिया पोर्टल पर अवैध कब्जे से संबंधित कुल तीन लाख बहत्तर हजार उनचालीस शिकायतों के सापेक्ष तीन लाख सत्तर हजार सात सौ अड़तालीस शिकायतों का निस्तारण। आप सोचिए केवल 2000 बचे हुए हैं। कुल छियासठ हजार आठ सौ बहत्तर हेक्टेयर क्षेत्रफल अतिक्रमण से मुक्त हुए, छियासठ हजार आठ सौ बहत्तर हेक्टेयर।
अट्ठानवे दशमलव दो शून्य प्रतिशत निस्तारण दर के साथ यूपी महिलाओं के प्रति अपराधों में सजा दिलाने में देश में अग्रणी है। ये सब एनसीआरबी का डेटा है। महिलाओं के प्रति अपराध और पॉक्सो एक्ट के अंतर्गत सात हज़ार दो सौ छिहत्तर अपराधियों को सजा मिली है। महिलाओं की सुरक्षा एवं सशक्तिकरण के लिए एक हज़ार छह सौ निन्यानवे एंटी रोमियो स्क्वाड का गठन हुआ। ये सारी चीजें योगी सरकार के समय में संभव हुई है और यही जो है ना वामपंथी मीडिया को पचता नहीं है। इनका प्रपंच एक मिनट में फूट जाता है, आंकड़े सार्वजनिक है। ये लेके आए ब्रिगेडियर उस्मान फलाना ढिमका, वो मुझे लगता है मेजर मानिक जॉली थे, उन्होंने तुरंत ही लिख दिया कि ये फर्जी बातें हैं, ये पूरा का पूरा फर्जीवाड़ा जो है वो चल रहा है। बढ़ता उत्तर प्रदेश वामपंथी मीडिया के लिए और वामपंथियों के लिए एक नासूर है, क्योंकि मुख्यमंत्री बाबा है। किसी ने सोचा ही नहीं था कि भगवा कपड़ा पहनने और उनको लगा कि आएगा बोलेगा मंदिर बनवा देंगे, मंदिर में चबूतरा बनवा देंगे, मंदिर में मूर्ति ले आए, मंदिर में लाइट बन, बनवा देंगे, मंदिर ही मंदिर होगा। और योगी आदित्यनाथ ने मंदिर वाले एस्पेक्ट को एकदम एकदम अलग रखा हुआ है। और उसके अलावा मैन्युफैक्चरिंग हो, मोबाइल का फैक्ट्री लगवाना हो, टीवी की फैक्ट्री लगवानी हो, जूता का, चमड़ा का, मतलब तरह तरह के उद्योग उत्तर प्रदेश में फल फूल रहे हैं, जिसे लगातार बर्बाद कर दिया गया था पिछले दो दशकों में। अब इसी कारण से वो भगवा चोला और यार उद्योग में भी ये तो वन ट्रिलियन डॉलर की बातें कर रहा है, तो बढ़ते भारत के लिए समृद्ध उत्तर प्रदेश मेन इंजन की तरह है। तो ये जो वन ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी की बात होती है, जो बीस प्रतिशत है भारत के फाइव ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी का, तो उससे इनको चुभन होती है। और उनको पता, चुभन इसलिए होती है कि उन्हें भी पता है कि this guy is going to get there, ये अचीव करेगा वो, क्योंकि अपराध की समाप्ति और अपराधियों में भय जो है वामी मीडिया के लिए सही वातावरण नहीं है, क्योंकि ये चला जाएगा फिर यार कैसे आप बजाज वाले कोई फैक्ट्री यहाँ पे लगाना चाहेंगे तो कैसे जो है यूपी के माफिया जो उसको भगा देंगे वहाँ से। यही तो होता है कि आप फैक्ट्री लगाने जाओ, आपसे फिरौती मांगा जाएगा, आपसे रंगदारी टैक्स लिया जाएगा। अब लोग हम यहाँ क्यों लगाएं यार, हम कहीं और चले जाएंगे। ये जो है ना, इस वातावरण को नष्ट किया है योगी आदित्यनाथ ने, और ये इन लोगों को चुभ रहा है। इसी कारण से ये जो फॉल्ट लाइन्स हैं ढेर सारे, अभी देखें ना वो कास्ट को लेकर के चल रहा है, जिस पे हमने कल एक वीडियो बनाया था, और हिंदू मुसलमान तो उनका परपेचुअल मोड में रहता है, वो नहीं यार विक्टिमहुड है, दंगे कर रहे हैं। अभी रामनवमी आ रही है, आप देखिएगा कि योगी आदित्यनाथ के रहते हुए कितने जगहों पे पत्थरबाजी होगी।
ये होना ही होना है। यूपी में होगा, बिहार में होगा, गुजरात में होगा, राजस्थान में होगा, बंगाल में होगा, ये तय है, मैं लिख के देता हूं। ऑन एन एवरेज कम से कम 10-10 जगहों पे इन सारे राज्यों में पत्थरबाजी होगी और सब वही बोला जाएगा, मस्जिद के आगे डीजे बजा रहे थे जी, यही सब चलेगा। ये कहानियां क्यों कही जाती है मीडिया में? केवल और केवल इसलिए ताकि आपको विश्वास दिलाया जा सके कि यार मुसलमान भयाक्रांत है, मुसलमानों के लिए लोग कुछ नहीं कर रहे हैं, जबकि ऐसा है नहीं। इन सब कहानियों पर विश्वास मत कीजिए, आंकड़ों पे जाइए, तथ्य पे जाइए और इन लोगों को मुंह तोड़ जो है उत्तर देना जो है अत्यावश्यक है। आपको यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में अवश्य बताएं। जुड़ने के लिए बहुत बहुत आभार। नमस्कार।